हेलो फ्रेंड्स, Manoj Rajguru की पॉलिटिकल साइंस क्लासेस में आपका स्वागत है। अगर आपको मेरे वीडियो, उनके कंटेंट और उनका प्रेजेंटेशन पसंद आए तो मेरे वीडियोस को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम पर मिलते रहें और एक ही प्लेटफॉर्म पर आप मेरे सारे वीडियो को एक्सेस कर सकें। Thank you.
पिछली क्लास में हम लोगों ने शुरू किया था भारत में संसद के बारे में और संसद की संरचना किस तरह की है, आ, किस आ, उसका गठन किस तरह से होता है, दोनों सदनों में सदस्य संख्या कितनी है, उनके निर्वाचन, उनकी योग्यता, इन सब बातों को हमने पिछली क्लास के अंदर देखा था। आज हम लोग देखेंगे संसद के कार्य और शक्तियां। एक बात मैं पहले क्लियर कर देता हूं कि अभी हम जो देखने जा रहे हैं वो कलेक्टिव फंक्शंस और पावर्स हैं। कलेक्टिव फंक्शंस और पावर्स का मतलब जहां दोनों हाउस, संसद के जो दो हाउस हैं, लोकसभा और Rajyasabha, वो दोनों मिलकर क्या मुख्य कार्य करते हैं उसके बारे में हम लोग ये बात पढ़ेंगे। लेकिन हमारे लिए ये जानना भी जरूरी है कि भारत में जो बाई कैमरल Legislature का स्टेटस है, यानी कि जो द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका है, उसमें हम लोग जानते हैं कि lower house Lok Sabha upper house Rajya Sabha की तुलना में ज्यादा पावरफुल है, है ना। जितने भी फंक्शंस और पावर्स Parliament के हैं, उन फंक्शंस और पावर्स को एग्जीक्यूट करने में लोकसभा ज्यादा शक्तिशाली है, लोकसभा की स्थिति ज्यादा महत्वपूर्ण है Rajyasabha की तुलना में। तो वो किस किस संदर्भ में, किन किन बेसिस पे हम ये ये कहते हैं कि लोकसभा ज्यादा पावरफुल है और Rajyasabha उसके कंपेयर में कम पावरफुल है, वो हम बाद में देखने की कोशिश करेंगे। पहले हमारा जो जोर होगा, फोकस होगा, वो पूरा होगा कलेक्टिव रूप से संसद के फंक्शंस क्या है या उसकी पावर्स क्या है। Constitution ने, इंडियन Constitution ने कौन कौन से पावर्स इंडियन Parliament को दिए हैं, उसको अब अभी हम लोग यहाँ पर देखने जा रहे हैं हमारे इस टॉपिक के तहत। तो सबसे पहली बात जब हम करते हैं तो हम कह सकते हैं कि लेजिस्लेटिव पावर्स जो है वो Parliament के पास में है। हम लोग जानते हैं कि सरकार के जो तीन अंग होते हैं, कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका, उसमें व्यवस्थापिका का मुख्य काम क्या होता है? कानूनों का निर्माण करना। तो कानूनों के निर्माण की जो शक्ति है वो भारत में संसद के पास में है। संविधान ने वो शक्ति किसको सौंपी है? Parliament को सौंपी है। कोई भी कानून बनेगा तो उसे कौन बनाएगा? Parliament बनाएगा। लेकिन अगर अगर हम इसको डिटेल में देखने की कोशिश करें तो हम ये कह सकते हैं कि संसद कानून निर्माण का ये काम किस किस आ, प्रक्रिया से या या किस तरह से करती है। तो आ, प्रक्रिया की बात हम बाद में करते हैं, पहले हम ये देखते हैं कि संसद किन विषयों पर कानून बनाती है। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि इंडिया एक फेडरल स्ट्रक्चर वाला स्टेट है और फेडरल स्ट्रक्चर वाले स्टेट के अंदर सब्जेक्ट्स का डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है, डिवीजन होता है सेंटर और यूनिट्स के बीच में। तो भारत में भी तीन प्रकार की मुख्य सूचियां हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो जो सबसे मुख्य बात है वो है कि संघ सूची के अंदर जो विषय हैं, पहले मूल संविधान में 97 विषय थे, लेकिन बाद में अमेंडमेंट करते हुए वर्तमान में हम कह सकते हैं कि 99 सब्जेक्ट्स जो है वो इस हमारी यूनियन लिस्ट के अंदर है। तो यूनियन लिस्ट के जितने भी 99 विषय हैं उन सभी विषयों पर कानून बनाने का एकमात्र अधिकार भारतीय संसद को है। Loksabha और Rajyasabha मिलकर संघीय सूची के विषय पर या संघ सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार रखती है। दूसरी बात हम लोग कह सकते हैं, हमारे यहाँ पर एक समवर्ती सूची भी है। समवर्ती सूची का मतलब क्या है कि वो विषय जो केंद्र और इकाइयों दोनों की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ऐसे विषयों पर इकाइयां भी कानून बना सकती है और केंद्र भी कानून बना सकता है। लेकिन इन कंडीशन अगर आ, किसी समवर्ती सूची के किसी विषय पर केंद्र और इकाइयों में प्राथमिकता अगर देनी हो तो वो प्राथमिकता केंद्र को मिलती है। इसीलिए समवर्ती सूची के विषय पर कानून बनाने का दायित्व संसद के पास आ जाता है। हम लोग ये भी बता सकते हैं कि समवर्ती सूची के विषय पर यदि एक या एक से अधिक राज्यों के बीच में कोई विवाद उत्पन्न हो जाता है, तब ऐसी स्थिति में भी समवर्ती सूची के विषय पर संसद के द्वारा ही कानून बनाए जा सकते हैं। संविधान लागू हुआ था तब इस सूची में कुल 47 सब्जेक्ट्स थे, लेकिन अभी हम कह रहे हैं कि कुल 52 सब्जेक्ट्स इस समवर्ती सूची में है। इन बावन विषयों पर भी कानून बनाने का अधिकार संसद के पास में है। तीसरी बात हम बता सकते हैं कुछ अवशिष्ट विषय। अवशिष्ट विषय रेजिडुअल सब्जेक्ट्स का मतलब यह है कि वो विषय जो इन तीनों सूचियों में नहीं है। हमारे यहाँ पर डिवीजन किया गया है संघ सूची के द्वारा, केंद्र और इकाइयों के बीच में संघ सूची के द्वारा, राज्य सूची के द्वारा और समवर्ती सूची के द्वारा। कुछ स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स बताए गए हैं कि संसद किस पर कानून बनाएंगी, राज्य के विधानमंडल किन विषयों पर कानून बनाएंगे। लेकिन ऐसे विषय जो इन तीनों ही सूचियों में नहीं है, उन विषयों पर यदि कानून बनाना है, है ना, तो उन विषयों को अवशिष्ट विषय कहा जाएगा और उन विषयों पर कानून बनाने का दायित्व संसद के पास है। तो ये तीसरा एरिया जिसमें संसद कानून बनाने का अधिकार रखती है। और चौथा और एक और महत्वपूर्ण बात हम यहाँ पर बता सकते हैं, स्टेट लिस्ट। जैसे कि अभी हमने कहा कि फेडरल स्ट्रक्चर के कारण हमारे यहाँ पर स्टेट लिस्ट के तहत कानून बनाने का दायित्व राज्यों के विधानमंडलों को दिया गया है। हमारे यहाँ जितनी भी यूनिट्स है वो अपनी अपनी टेरिटरी में स्टेट लिस्ट के विषयों पर कानून बना सकते हैं। आ, पहले कुल छियासठ विषय हुआ करते थे, लेकिन अब अमेंडमेंट करते हुए हम कह सकते हैं कि स्टेट लिस्ट के अंदर 61 सब्जेक्ट्स हैं जिस पर राज्यों के विधानमंडल कानून बनाते हैं। लेकिन कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसी आ जाती हैं जिसके चलते संसद भी राज्य सूची के विषयों पर कानून बना सकती है। आप ध्यान रखिएगा, राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का प्राथमिक अधिकार किसका है? संबंधित राज्यों के विधानमंडलों को। लेकिन कुछ सर्कमस्टांसेस।
ऐसे बताए हैं संविधान के द्वारा जिसमें राज्य सूची के विषयों पर केंद्र भी कानून बना सकता है। तो वो सर्कमस्टांसेस कौन-कौन से हैं? तो हम सबसे पहली बात बता सकते हैं कि अगर Rajyasabha ये संकल्प पारित कर दे, यानी कि Rajyasabha खुद ये तय कर दे कि स्टेट लिस्ट के किसी विषय पर केंद्र को कानून बनाना है, तो उस, उस आ, संकल्प के आधार पर उस विषय पर संसद के द्वारा कानून बनाया जाता है राज्य सूची के विषय पर। तो पहली कंडीशन ये कि Rajyasabha द्वारा किसी राज्य सूची के विषय को महत्वपूर्ण मानते हुए उस पर संसद को कानून बनाने का दायित्व दिया जाना। दूसरी कंडीशन हम बता सकते हैं नेशनल इमरजेंसी। आपको पता है आर्टिकल 352 के अंदर जब राष्ट्रीय आपातकाल लग जाता है तब ऐसी स्थिति में सम, संपूर्ण राज्य की, देश की संपूर्ण शक्तियां केंद्र के पास आ जाती है। इसीलिए पूरे देश के लिए कानून बनाना, चाहे वो संघ सूची का विषय हो, चाहे समवर्ती सूची का विषय हो, चाहे राज्य सूची का विषय हो, तो उस पर कानून बनाने का दायित्व संसद के पास आ जाता है। तो उसी बात के तहत हम यहाँ पर कह रहे हैं कि रा-, राष्ट्रीय आपात के तहत भी राज्य सूची के किसी विषय पर केंद्र की संसद कानून बना सकती है। तीसरी बात अगर हम ये बता सकते हैं कि Constitution ये कहता है कि अगर दो या दो से ज्यादा राज्य अगर केंद्र से ये अनुरोध करे कि हमारे लिए इस राज्य सूची के विषय पर संसद के द्वारा कानून बनाया जाए, तब ऐसे अनुरोध के आधार पर भी संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। चौथी बात हम बता सकते हैं कि अगर संवैधानिक आपात लग जाए, आप लोगों को पता है कि आर्टिकल 356 के अंदर संवैधानिक आपात का उल्लेख किया गया है, तो राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार भी केंद्र की संसद को प्राप्त हो जाता है। तो ये चौथी बात हम बता सकते हैं। और आखिरी कंडीशन संविधान ने जो बताई है वो ये कि फॉरेन अफेयर्स डील करने का दायित्व सेंटर के पास में होता है। दूसरे देशों के साथ विदेश नीतियां कैसे निर्धारित होगी ये केंद्र तय करता है। और इसी चरण में जब सेंटर किसी दूसरे देश के साथ ट्रीटी या एग्रीमेंट करता है और उसको फुलफिल करने के लिए यदि स्टेट लिस्ट का कोई सब्जेक्ट इफेक्ट हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन में स्टेट लिस्ट के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार भी संसद को प्राप्त हो जाता है। कहने का मतलब अंतर्राष्ट्रीय संधि या समझौते समझौते की क्रियान्विति के लिए यदि आवश्यक हो तो किसी राज, राज्य सूची के किसी विषय पर केंद्र या संसद कानून बना सकती है। तो ये पांच कंडीशन है जिसके बेस पर हम कह रहे हैं कि राज्य सूची पर भी संसद को कानून बनाने का अधिकार प्राप्त होता है। इसके अलावा आपको पता है कि ऑर्डिनेंस जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का है, अध्यादेश जिसको हम कहते हैं। अध्यादेश का मतलब क्या है कि जब संसद का सत्र नहीं चल रहा हो और किसी महत्वपूर्ण विषय पर कार्यपालिका को काम करना है और उससे संबंधित कोई कानून नहीं है, तब राष्ट्रपति एक आदेश जारी करता है जिसको हम ऑर्डिनेंस कहते हैं, जिसका प्रभाव आ, उसके कानून के बराबर ही होता है। लेकिन उसके लिए कंपल्शन क्या है कि जैसे ही संसद का सत्र अस्तित्व में आएगा उस सत्र के प्रारंभिक छह सप्ताह के अंदर संसद के द्वारा उस ऑर्डिनेंस को स्वीकृति दी जानी चाहिए, तभी वो ऑर्डिनेंस विधिवत रूप से कानून का रूप लेगा। अगर संसद उस पर अपनी मंजूरी नहीं देती है तब उस ऑर्डिनेंस का प्रभाव ऑटोमेटिकली समाप्त हो जाएगा। तो हम ये बता सकते हैं कि अध्यादेश पर भी संसद की स्वीकृति आवश्यक है। एक दूसरी बात और यहाँ पर हम कह सकते हैं, आप लोगों ने फर्स्ट ईयर के अंदर एक टर्म पढ़ी थी डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, जिसको हम बोलते हैं प्रदत्त व्यवस्थापन या प्रदत्त विधायन। डेलीगेटेड लेजिस्लेशन का मतलब क्या है कि स्टेट का जो नेचर है वो पब्लिक वेलफेयर का होने के कारण स्टेट के ऊपर बहुत सारे वर्कलोड बढ़, बढ़ गया है, इंक्रीज हो गया है। तो राज्य के कार्यभार बढ़ने के कारण अब विधानमंडल क्या करते हैं, किसी भी कानून की बड़ी बड़ी रूपरेखा तय करके उस कानून के जो बारीक प्रावधान है वो तय करने का अधिकार कार्यपालिका को सौंप दिया जाता है और फिर कार्यपालिका उन कानूनों का निर्माण करती है। तो ये तो होता, होता है प्रदत्त व्यवस्थापन। तो जब कार्यपालिका के द्वारा प्रदत्त विधायन या डेलीगेटेड लेजिस्लेशन के तहत कुछ रूल्स और रेगुलेशंस बनाए जाते हैं तब उनकी जांच करने का अधिकार भी संसद के पास है। वो वैलिड है या नहीं, वो सिग्निफिकेंट है या नहीं, ये ये जांच भी संसद के द्वारा की जाती है, उसके बाद ही उनको आ, आगे एग्जीक्यूट किया जाता है। तो ये कुछ एरियाज हैं जिसमें हम बता सकते हैं कि इंडियन Parliament को विधायी क्षेत्र में संसद के द्वारा व्यापक अधिकार प्रदान किए गए हैं। पहला फंक्शन या पहली पावर। दूसरी पावर हम बता सकते हैं एग्जीक्यूटिव से रिलेटेड या जिसको हम कहते हैं, कह सकते हैं कार्यपालिका से संबंधित। आपको पता है इंडिया के अंदर पार्लियामेंट्री सिस्टम है और पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर Legislature और एग्जीक्यूटिव का आपस में रिलेशन होता है। अलग अलग तरह से रिलेशन हम डिफाइन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर Parliament के कंटेक्स्ट में हम क्या कह सकते हैं कि Parliament को एग्जीक्यूटिव के ऊपर कंट्रोल रखने का पावर दिया गया है। क्योंकि हमारे यहाँ पर पार्लियामेंट्री सिस्टम है तो अलग अलग वेज में अलग अलग तरीकों से संसद जो है वो कार्यपालिका के ऊपर नियंत्रण रखती है। कौन कौन से तरीके हो सकते हैं? एक सबसे पहली बात हम कह सकते हैं क्वेश्चन आवर या प्रश्नकाल की। जब भी संसद का सत्र चल रहा हो तो डेली उसके रूटीन के अंदर जो पहला आ, आ, सत्र होता है उसको हम बोलते हैं ये क्वेश्चन आवर है, जिसमें कार्यपालिका से कोई भी सवाल संसद का सदस्य पूछ सकता है। तो एक हुआ प्रश्नकाल, दूसरा हुआ शून्यकाल, जीरो जीरो आवर। तीसरा जो बात बताई वो है हाफ एन आवर डिस्कशन या आधे घंटे की चर्चा। नेक्स्ट अगली हम बात बता सकते हैं शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन या अल्पावधि चर्चा। अगली बात हम बता सकते हैं ध्यान आकर्षण प्रस्ताव यानी कि कॉलिंग अटेंशन मोशन। फिर अगली बात हम बता सकते हैं स्थगन प्रस्ताव यानी कि एडजर्नमेंट मोशन। अगली बात हम बता सकते हैं निंदा प्रस्ताव, सेंसर मोशन। और लास्ट हम एक और बात हम बता सकते हैं नो कॉन्फिडेंस मोशन यानी कि अविश्वास प्रस्ताव। ये सब आ, आ, एक तरह से टूल हैं, हथियार हैं संसद के पास, जिसके माध्यम से महत्वपूर्ण विषयों पर संसद जो है वो कार्यपालिका से प्रश्न भी पूछ सकती है, उस उनकी जवाबदेही को तय कर सकती है। अगर किसी महत्वपूर्ण विषय पर कार्यपालिका का ध्यान नहीं है तो कार्यपालिका का ध्यान आकर्षित कर सकती है, है ना। अगर कोई सरकार ने सही या गलत का गलत काम किया है तो उसकी क्रिटिसाइज कर सकती है। और अगर ये लगता है कि सरकार किसी महत्वपूर्ण विषय पर काम करने में फेल हो चुकी है तो वो नो कॉन्फिडेंस मोशन के द्वारा उसे अपदस्थ करने का प्रयास भी कर सकती है। तो ये कुछ टूल्स हैं जिसके माध्यम से संसद जो है वो कार्यपालिका पर कंट्रोल रखती है। इसके अलावा अलग-अलग कमेटीज भी हैं, कुछ समितियां भी हैं जिन समितियों के माध्यम से कार्यपालिका पर संसद के द्वारा नियंत्रण रखा जा सकता है। इन सब में एक महत्वपूर्ण बात जो हम बता सकते हैं वो है नो कॉन्फिडेंस मोशन, अविश्वास का प्रस्ताव जिसको हम कहते हैं। आपको पता है कि संसदीय व्यवस्था के तहत कार्यपालिका का जो अस्तित्व है वो कब तक कब तक बना हुआ है? जब तक कि कार्य बहुमत, संसद का बहुमत या जिसको हम कहते हैं Loksabha में जब तक बहुमत प्राप्त रहता है तब तक सरकार अपने पद पर बनी रहती है। जैसे ही वो बहुमत चला जाता है, यानी कि अविश्वास का प्रस्ताव पारित हो जा, जाता है, वैसे ही सरकार को यानी कि कार्यपालिका को अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ता है। तो ये जो सामूहिक उत्तरदायित्व का जो भाव पार्लियामेंट्री सिस्टम का है वो किन-किन परिस्थितियों में अविश्वास का प्रस्ताव संसद के द्वारा लाया जा सकता है, तो कुछ कंडीशंस हम यहाँ पर बता सकते हैं। जैसे एक बहुत महत्वपूर्ण विधेयक है मनी बिल, धन विधेयक। धन विधेयक को प्रस्तुत करके पारित करवाने की जिम्मेदारी कार्यपालिका की है। ये लेकिन यदि संसद में ये धन विधेयक पारित नहीं करवा पाती है कार्यपालिका, इसका मतलब ये है कि कार्यपालिका ने संसद के अंदर अपना विश्वास खो दिया है, इसीलिए इस महत्वपूर्ण विधेयक को वो पारित नहीं करवा पाई और ऐसी कंडीशन में अविश्वास प्रस्ताव रखा जा सकता है। दूसरा इसी तरह से एक होता है कटौती प्रस्ताव। इसी तरह से सरकार की किसी गलत स्टेप पर यदि निंदा प्रस्ताव या स्थगन प्रस्ताव पारित कर दिया जाता है तब भी नो कॉन्फिडेंस मोशन की परिस्थितियां डेवलप हो जाती है। इसी तरह से यदि कोई कोई बहुत महत्वपूर्ण विषय चल रहा है, है ना, किसी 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 समय में, और उस महत्वपूर्ण विषय पर सरकार कोई डिसीजन लेने में फेल हो चुकी है, तब ऐसी स्थिति में भी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव आ सकता है। और एक एक महत्वपूर्ण बात की आपको पता है कि राष्ट्रपति समय समय पर संसद के दोनों सदनों को आ, अपने भाषण के द्वारा संबोधित करता है। अमूमन वो भाषण कार्यपालिका के द्वारा ही तैयार किया जाता है और ये संसदीय प्रक्रिया है कि राष्ट्रपति के अभिभाषण के बाद वोट ऑफ thanks होता है, धन्यवाद प्रस्ताव होता है, है ना। तो यदि ऐसे धन्यवाद प्रस्ताव को संसद पारित नहीं करे, इसका मतलब क्या है कि वो राष्ट्रपति के भाषण से संतुष्ट नहीं है।
इनडायरेक्टली वो सरकार के कामकाज से संतुष्ट नहीं है। तब ऐसी स्थिति में अगर धन्यवाद प्रस्ताव पारित नहीं होता है Parliament में, तब भी नो कॉन्फिडेंस मोशन की परिस्थितियां डेवलप हो जाती है। तो ये कुछ कंडीशंस हैं जिसके बेस पर हम लोग कह सकते हैं कि एक तरह का कंट्रोल रखती है संसद भारत में, जिसके माध्यम से कार्यपालिका को नियंत्रित किया जाता है। तो ये दूसरा कार्यपालिका संबंधित शक्तियां हम बता सकते हैं। तीसरी बात हम यहाँ पर बता सकते हैं Financial Powers, वित्तीय शक्तियां। संसद को फाइनेंस से रिलेटेड मैटर में भी कुछ महत्वपूर्ण शक्तियां प्राप्त है। फॉर एग्जाम्पल बजट को अनुमति। आपको पता है कि बजट का मतलब है साल भर के आय और व्यय का लेखा जोखा, जिसको हम बजट कहते हैं, जो एक प्री एस्टिमेट होता है। बजट हमेशा आने वाले फाइनेंशियल ईयर के लिए प्रस्तुत किया जाता है। ये प्रस्तुत करता कौन है? तो हम कह सकते हैं कि राष्ट्रपति की अनुमति पर कैबिनेट या सरकार के द्वारा, कार्यपालिका के द्वारा संसद के अंदर बजट को प्रस्तुत किया जाता है। अब बजट का पूरा निर्माण जो है वो पूरा निर्माण कार्यपालिका के द्वारा किया जाता है, लेकिन उस बजट को अप्रूव करने का काम, वो बजट जो बनाया गया है उसको अप्रूव करने का काम संसद के द्वारा किया जाता है। बिना संसद की स्वीकृति के कार्यपालिका यानी कि जिसको हम सरकार कहते हैं, ना तो एक भी पैसा किसी एरिया में खर्च कर सकती है और ना ही एक रुपया रेवेन्यू के रूप में या टैक्सेस के रूप में या किसी भी तरह से वो सरकारी कोष में प्राप्त कर सकती है। ये इनकम और एक्सपेंडिचर का जो पूरा ब्यौरा है वो Parliament के द्वारा अप्रूवल होने के बाद ही एग्जीक्यूट किया जा सकता है। तो बजट को जो अनुमति देने का काम है हम लोग कह सकते हैं कि Parliament के द्वारा किया जाता है। ये बात और है कि Parliament में कार्यपालिका का बहुमत होने के कारण जनरली उसको अप्रूव करा लिया जाता है, लेकिन इस बात की भी प्रोबेबिलिटी रहती है कि बजट को संसद अप्रूव ना करे। तो ये ये एक संसद का महत्वपूर्ण राइट्स हम बता सकते हैं कि कार्यपालिका के द्वारा बनाए गए बजट को अनुमोदित या अनुमति प्रदान करने का काम संसद के द्वारा किया जाता है। दूसरा बात हम बता सकते हैं कि संसद के अंदर कुछ कमेटीज होती हैं जिसके अंदर जो दोनों हाउस है, Loksabha और Rajyasabha, उन दोनों हाउसेस के मेंबर्स को मिलाकर ये ये कमेटियां बनाई जाती है। अलग अलग नंबर्स होते हैं, किसी में 20, किसी में 25। इनमें कुछ महत्वपूर्ण समितियां हम बता सकते हैं, जैसे कि लोक लेखा समिति है, प्राकलन समिति है, सार्वजनिक उपक्रमों से संबंधित समिति है। ये कमेटियां करती क्या है कि टाइमली ये इन्वेस्टिगेट करती है सरकार के द्वारा, कार्यपालिका के द्वारा जो भी एक्सपेंडिचर किया जा रहा है अलग अलग फील्ड्स में, अलग अलग एरियाज में, अलग अलग सब्जेक्ट्स पर, उनकी जांच करती है। एक तरह से उन पर कंट्रोल बनाए रखती है कि सरकार राज्य के धन का दुरुपयोग नहीं करे और पब्लिक के इंटरेस्ट में ही वो पैसा खर्च हुआ है या नहीं, बाई प्रोसेस वो खर्च हुआ है या नहीं, ये सब देखने का काम इन समितियों का होता है और ये समितियां संसद का एक अभिन्न अंग है। तो इस रूप में हम कह रहे हैं कि न केवल बजट को अनुमति देने का बल्कि सरकारी खर्चों की जांच और उन पर नियंत्रण का काम भी Parliament के द्वारा किया जाता है। फिर हम तीसरी बात और कह सकते हैं कि संसद की अनुमति के बिना कोई भी रिजर्व फंड नहीं बनाया जा सकता। अभी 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 यहाँ पर हम एक, एक बात देख लेते हैं। आप लोगों को मैंने बताया था कि साल भर के लिए बजट को अप्रूवल दी जाती है संसद के द्वारा और ये ये फाइनेंशियल ईयर के लिए दी जाती है। फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट कहाँ से होता है? एक अप्रैल से शुरू होता है और इकतीस मार्च तक चलता है। ये जो अवधि है इसको हम वित्तीय वर्ष कहते हैं। और जो भी बजट अप्रूव होता है, कर इनकम जनरेट करना और एक्सपेंडिचर करना, ये इसी फाइनेंशियल अवधि के दौरान होता है। हर साल कि इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर कैसे कहाँ से इनकम ली जाएगी और किन एरियाज में कितना एक्सपेंडिचर किया जाएगा, ये अप्रूवल बजट के द्वारा दी जाती है। अब सपोज करो कि, कि कोई बजट अप्रूव हो गया, लेकिन फरवरी तक आते आते या मार्च तक आते आते सरकार एलोटेड बजट का एक्सपेंडिचर नहीं कर पाई, तब ऐसी स्थिति में क्या होता है, उस उस बजट का छास हो जाता है, जिसको टर्मिनोलॉजी के अंदर कहा जाता है ये रूल ऑफ लैप्स है, है ना, कि जो पैसा निर्धारित किया गया था कि एक्स सेक्टर के अंदर या वाई सेक्टर के अंदर खर्च किया जाएगा और अगर वो खर्च होने से रह जाता है, तब ऐसी स्थिति में वो बजट हमारा यहाँ जो कंसोलिडेट फंड है, जिसको हम संचित निधि कहते हैं, उसमें चला जाता है और फिर उस फंड को सरकार बिना संसद की अनुमति के खर्च नहीं कर सकती है। तो ये एक और बात हम कह सकते हैं कि संसद की अनुमति से कोई भी आरक्षित कोष नहीं बनाया जा सकता और कार्यपालिका एक तरह से बाउंड होती है कि जो बजट उसको एलोटेट किया गया है अलग अलग फील्ड्स में, उस बजट का वो समय पर सदुपयोग करे और निर्धारित प्रक्रिया से उसका एक्सपेंडिचर करे। तो ये मेजर तीन Financial Powers है जो संसद के द्वारा की आ, आ, उपयोग में लाई जाती है। अगली बात हम बता सकते हैं कुछ Constitution से रिलेटेड पावर्स भी Parliament के पास है, जिसको हम संवैधानिक शक्तियां बोलते हैं। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है संविधान में संशोधन, अमेंडमेंट अगर संविधान में करना है तो वो कौन करेगा? तो हम लोग कह सकते हैं कि ये संसद का एक बहुत महत्वपूर्ण दायित्व है, एक बहुत इंपॉर्टेंट पावर्स जो Constitution ने संसद को दिया गया है। संशोधन का मतलब क्या है कि संविधान में कोई भी नया प्रावधान ऐड किया जा सकता है किसी भी इरिलेवेंट प्रोविजन को, आर्टिकल को हटाया जा सकता है। अगर कोई चीज अधूरी है तो उसको पूरी किया जा, पूरा किया जा सकता है, है ना। तो संशोधन के अलग-अलग तात्पर्य है। तो ये संशोधन करने की जो महत्वपूर्ण रेस्पॉन्सिबिलिटी है वो Constitution किसको देता है? संविधान को देता है। संसद की पूरी जो प्रक्रिया है, सॉरी, संविधान संशोधन की जो पूरी प्रक्रिया है वो हम कह सकते हैं कि संसद पे निर्भर है, राज्य विधानमंडलों पर निर्भर नहीं है। यहाँ मेरे कहने का मतलब ये है कि विधानमंडल जो है, राज्यों के जो विधानमंडल है वो संविधान संशोधन से रिलेटेड पहल नहीं कर सकते। वो पहल किसको करनी होगी? संसद को ही करनी होगी। दूसरी बात हम बता सकते हैं, जब संसद को संविधान में संशोधन करने का अधिकार दिया गया है तो संविधान संविधान संशोधन के तीन तरीके बताता है। इन तीन तरीकों से संसद संविधान में संशोधन कर सकती है। सबसे पहले कुछ ऐसे अनुच्छेद हैं संविधान संविधान के अंदर जो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, उनको संसद अपने साधारण बहुमत के द्वारा संशोधित कर लेती है। साधारण बहुमत का मतलब यह है कि जैसे किसी कानून को पारित करने के लिए सामान्य बहुमत की आवश्यकता होती है, उसी प्रक्रिया से संविधान में जब संशोधन कर लिया जाता है तो उसको हम कहते हैं साधारण बहुमत के द्वारा संविधान में संशोधन। तो संविधान के कुछ अनुच्छेद इसी साधारण बहुमत की प्रक्रिया के द्वारा संशोधित कर सकती है संसद। दूसरा, कुछ महत्व कुछ संशोधन ऐसे महत्वपूर्ण हैं, कुछ विषय ऐसे महत्वपूर्ण हैं संविधान के जिनको संशोधित करने के लिए विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। संविधान ने उस विशेष बहुमत को भी डिफाइन कर रखा है कि आ, संसद की जो कुल सदस्य संख्या है उसके दो तिहाई बहुमत से आ, उपस्थिति और मतदान के दो तिहाई बहुमत से उसको पारित करना जरूरी रहता है। तो ये दूसरी प्रक्रिया विशेष बहुमत के द्वारा जिसमें संसद संविधान में संशोधन कर सकती है। और एक तीसरी और जो सबसे टिपिकल और जटिल प्रक्रिया है जिसके माध्यम से हम कहते हैं कि संसद संविधान में कुछ आर्टिकल ऐसे हैं जो फेडरल स्ट्रक्चर से जुड़े हुए हैं, जो संविधान के मूल ढांचे से जुड़े हुए हैं, अगर उनको संशोधित करना है तो न केवल संसद के दोनों सदनों का विशेष बहुमत आवश्यक है, बल्कि हमारे यहाँ पर जितने स्टेट्स हैं उन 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 स्टेट्स का आधा, यानी कि आधे राज्यों के विधानमंडलों की स्वीकृति भी आवश्यक है। तो ये तीन प्रक्रियाएं संविधान संशोधन की संविधान में उल्लेखित है जो कि संसद को प्रदान की गई है। आप आप अगर इन तीनों प्रक्रियाओं को देखो तो आप हम बता सकते हैं कि पहली प्रक्रिया बहुत आसान है और तीसरी प्रक्रिया बहुत ज्यादा जटिल है। इसी कारण हम इंडियन Constitution को परिवर्तन की दृष्टि से क्या कहते हैं, ये कठोर और लचीले संविधान का मिश्रण है, है ना। परिवर्तन के दृष्टिकोण से ये लचीले संविधान की काउंट श्रेणी में भी काउंट होता है और ये कठोर संविधान की श्रेणी में भी काउंट होता है। क्यों? क्योंकि संसद को अलग-अलग प्रक्रियाओं से अलग-अलग अनुच्छेदों को संशोधित करने का अधिकार संविधान के द्वारा प्रदान किया गया है। तो ये चौथा पावर हम संविधान संशोधन का संवैधानिक शक्तियों के रूप में बता सकते हैं।
पांचवी बात हम यहाँ पर बता सकते हैं इंडियन Parliament की Judicial Powers या न्यायिक शक्तियां की। Judicial Powers में हम सबसे पहले बात करेंगे महाभियोग, इंपीचमेंट की। आपको पता है हमारा हमारा देश एक रिपब्लिक स्टेट है और हमारे देश का जो हेड है President, उस President को हटाने का जो तरीका है वो इंपीचमेंट का प्रोसेस है। आर्टिकल 61 के अंदर इसको बताया गया है। हम लोग ये भी कह सकते हैं कि उपराष्ट्रपति को भी महाभियोग के द्वारा हटाया जा सकता है, लेकिन जनरली एक और प्रक्रिया उपराष्ट्रपति को हटाने की है जिसमें हम कह सकते हैं कि उपराष्ट्रपति राज्य का, Rajyasabha का जो हमारा अपर हाउस है उसका पदेन सभापति भी होता है। इसीलिए अगर Rajyasabha अपना एक संकल्प पारित कर दे बहुमत के आधार पर कि उपराष्ट्रपति को पद से हटाया जाना चाहिए और उस संकल्प के बेस पर Loksabha भी उसको अप्रूवल दे दे, तब ऐसी कंडीशन में उपराष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। तो ये एक अलग चीज। फिर दूसरी बात, 1968 के अंदर हमारे यहाँ पर न्यायाधीश जांच अधिनियम बनाया गया था, उसके आधार पर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा हटाया जा सकता है। तो एक ये प्रक्रिया हम बता सकते हैं कि इस तरह से वो न्याय करने का काम आ, करती है संसद संविधान की प्रक्रिया या प्रावधानों के तहत। दूसरी बात, पनिशमेंट देने का काम भी संसद के द्वारा किया जा सकता है, लेकिन किस कंडीशन में कि अगर कोई संसद का सदस्य, कोई भी एमपी या कोई भी संसद के बाहर का व्यक्ति अगर संसद की अवमानना करे, अवमानना का मतलब संसद की निर्णय की, उसकी प्रतिष्ठा की अवहेलना करे, उसकी प्रतिष्ठा को गिराने का प्रयास करे, तो वो संसद की अवमानना कहलाती है। या अगर संसद को जो प्रिविलेज या सांसदों को जो प्रिविलेज प्राप्त हैं, यदि उनका उल्लंघन किया जाता है, तो आर्टिकल 105 में ये स्पष्ट उल्लेख किया गया है कि Parliament ऐसे लोगों के खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन ले सकता है, उनको दंडित कर सकता है। तो ये एक और बात जो न्याय से जुड़ी हुई कि संसद के सदस्य या बाहरी लोगों को अवमानना पर या विशेषाधिकारों के उल्लंघन पर दंडित करने का अधिकार संसद के पास है। तीसरी बात हम यहाँ पर कह सकते हैं कि आ, संसद को पद से हटाने का भी अधिकार है। ये थोड़ा सा महाभियोग से अलग प्रक्रिया हम लोग बता रहे हैं, है ना। आ, जैसे कि हम लोग कह सकते हैं हमारे यहाँ पर आर्टिकल 324 में जो चीफ इलेक्शन कमीशन है उसको हटाने की जो प्रोसेस है वो बताया गया है। संसद के दोनों सदनों के द्वारा मिलकर रिकमेंडेशन किया जा सकता है राष्ट्रपति से आ, कि फला इलेक्शन कमिश्नर का व्यवहार सही नहीं है या वो अपने पद पर कार्य करने में असक्षम है। यानी कि दो परिस्थितियां हैं, दुर्व्यवहार और असक्षमता। इसके आधार पर संसद मुख्य चुनाव आयुक्त को, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक को या सुप्रीम कोर्ट के जो दूसरे जजेस हैं उनको हटाने की रिकमेंडेशन कर सकती है। किसको? राष्ट्रपति को। और अगर ऐसी रिकमेंडेशन Parliament के द्वारा कर दी जाती है तो राष्ट्रपति उनको उनके पद से हटा सकता है। तो ये तीन प, आ, का बिंदु या तीन क्षेत्र हम बता सकते हैं जिसमें संसद जो है वो न्यायिक शक्तियों का प्रयोग करती है।
अगली बात हम लोग यहाँ पर बता सकते हैं इलेक्शन से रिलेटेड फंक्शंस। संसद कुछ निर्वाचन संबंधी शक्तियों का प्रयोग भी करती है। सबसे पहले हम बात करते हैं संसद के द्वारा राष्ट्रपति का इलेक्शन चुनाव किया जाता है। आपको पता है कि राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से किया जाता है एक निर्वाचक मंडल के द्वारा। जनता स्वयं राष्ट्रपति का चुनाव नहीं करती है। जो इलेक्ट्रल कॉलेज होता है उस इलेक्ट्रल कॉलेज में संसद के दोनों हाउसेस के इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं। तो पहला काम हम क्या बता सकते हैं कि राष्ट्रपति के चुनाव के अंदर आ, संसद के सदस्यों की भूमिका रहती है। और उसी तरह से जो वाइस President है, उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के चयन में भी संसद के सदस्यों की भूमिका रहती है। तो दो तो ये बात होगी, राष्ट्रपति का चुनाव और उपराष्ट्रपति का चुनाव, जिसमें संसद के सदस्यों का योगदान रहता है। उसके बाद सदन के जो पदाधिकारी हैं, फॉर एग्जाम्पल दो हाउसेस से मिलकर संसद बनी है, Loksabha और Rajyasabha, है ना। तो Loksabha का स्पीकर और Loksabha का डेप्यूटी स्पीकर ये कौन चुनती है? Loksabha के सदस्य मिलकर अपने अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का या सभापति या उपसभापति का चुनाव करते हैं। इसी तरह से Rajyasabha का जो सभापति होता है वो एक्स ऑफिशियो पोस्ट होती है, यानी कि इसको हम पदेन सभापति कहते हैं। जिस समय जो उपराष्ट्रपति होगा वो Rajyasabha का सभापति भी माना जाता है, है ना। लेकिन आ, जो उपसभापति होता है Rajyasabha का, वो Rajyasabha के सदस्यों के द्वारा चुना जाता है। तो इसलिए हम क्या कह रहे हैं कि दोनों सदन अपने अपने पदाधिकारियों का भी चुनाव करते हैं। एक अगली बात यहाँ पर हम बता सकते हैं कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का जो चुनाव प्रोसेस है उसको लेकर अगर नियम निर्माण करना है या जो प्रोसेस बना लिया गया है उससे रिलेटेड जो लॉज हैं, जो प्रोविजंस हैं, उनको अमेंड करने का काम भी Parliament के द्वारा किया जा सकता है। यानी कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति से संबंधित चुनाव प्रक्रिया तय करने, उसके संबंध में नियम बनाने, उन नियमों को संशोधित करने का अधिकार भारतीय संसद के पास है। और इसी तरह से हम एक बात और बता सकते हैं कि संसद और राज्य विधान मंडलों के अंदर जो निर्वाचन की प्रक्रिया है, फॉर एग्जांपल आपको पता होगा कि आ, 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 हमारे यहाँ पर समय समय पर जो है वो चुनाव की योग्यताओं के बारे में तय किया जाता है। पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था कि जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 में भी बना था, 1951 में भी बना था, जिसमें बहुत सारी योग्यता और निर्योग्यताओं को तय किया गया संसद का सदस्य बनने के लिए। तो ये कहने का मतलब कि संसद और राज्य विधान मंडलों से संबंधित अगर टाइम टाइम पे अगर कोई नियम रेगुलेशंस आवश्यक हैं तो उनको बनाने का काम भी संसद के द्वारा किया जा सकता है। तो ये एक और निर्वाचन से जुड़ी हुई पावर्स जो हम संसद की बता सकते हैं। इसके अलावा भारत में Parliament को कुछ और फंक्शंस भी Constitution के द्वारा दिए गए हैं या कुछ और पावर्स जो Constitution के द्वारा दी गई हैं उनका प्रयोग भी भारत में Parliament के द्वारा किया जाता है। जैसे कि इमरजेंसी को अप्रूवल देना या उसकी संस्तुति करना या उसका अनुमोदन करना।
आपको पता है हमारे यहाँ पर तीन प्रकार की इमरजेंसियां हैं। आर्टिकल 352 में नेशनल इमरजेंसी, आर्टिकल 356 के अंदर Constitution के बेस पर जो संवैधानिक तंत्र की विफलता पर आपात लगाया जाता है वो, और आर्टिकल 360 के अंदर जो वित्तीय आपात लगाया जाता है फाइनेंशियल इमरजेंसी वो। लेकिन ये तीनों इमरजेंसी राष्ट्रपति लगाता है, लेकिन उसका अनुमोदन या उसकी संस्तुति करने का काम जो है वो संसद के द्वारा किया जाता है। हम लोगों ने टाइम पीरियड भी देखा था, अलग-अलग एक महीने में या दो महीने के अंदर अंदर संसद को उस, उस आपातकाल को मंजूरी देनी होती है, अन्यथा उसका प्रभाव खत्म हो जाता है। और अगर, अगर आपातकाल की अवधि बढ़ानी भी हो तब भी संसद की परमिशन लेनी आवश्यक होती है। ये हमने आपातकाल के प्रावधानों के अंदर देखा था। तो इस हम कह सकते हैं कि आपातकाल के संबंध में भी संसद को महत्वपूर्ण कार्य और शक्तियां संविधान के द्वारा दी गई है। इसी तरह से आप लोगों को पता है कि हमारे यहाँ पर केंद्र के अंदर तो बाई कैमरल Legislature है, संसद के दो हाउस है, लोकसभा और Rajyasabha, लेकिन हमारे यहाँ पर जितने भी स्टेट्स हैं वहां पर बाई कैमरल लेजिस्लेचर्स नहीं है। कुछ स्टेट्स को छोड़ दें हम तो बाकी सब जगह हमारे यहाँ यूनिकैमरल Legislature है, केवल विधानसभा है। तो अगर किसी राज्य के अंदर विधान परिषद का गठन करना है अपर हाउस के रूप में, लोअर हाउस तो विधानसभा है ही, लेकिन अपर हाउस के रूप में यदि विधान परिषद का गठन करना है या अगर किसी स्टेट के अंदर विधान परिषद है और वो इररिलेवेंट हो चुकी है तो अब उसको समाप्त करना है तो ये काम भी आ, आ, संसद के द्वारा किया जा सकता है। यानी कि किसी राज्य में नई विधान परिषद का गठन या किसी एग्जिस्ट विधानसभा को, विधान परिषद को समाप्त करने का काम संसद के द्वारा किया जा सकता है, लेकिन इसके लिए राज्यों की विधानसभाओं की सहमति आवश्यक होती है। तो ये दूसरी संसद की शक्ति की बात हम बता सकते हैं। तीसरी बात, इंडिया एक फेडरल स्ट्रक्चर वाला स्टेट है जिसमें हम कह रहे हैं कि बहुत सारी यूनिट्स शामिल हैं, यूनियन टेरिटरीज, स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज मिलकर हमारे यहाँ पर आ, ये फेडरल स्ट्रक्चर वाला स्टेट बना है। तो इसके अंदर अगर किसी राज्य को शामिल करना है या किसी राज्य का नाम परिवर्तित करना है या किसी राज्य की टेरिटरी में बदलाव करना है या अगर किसी को किसी राज्य को कोई बड़ा है और उसको तोड़कर नया राज्य बनाना है तो ये सब काम संसद के द्वारा किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल अभी हम बता सकते हैं कि हमारे यहाँ पर लेटेस्ट स्टेट बना था तेलंगाना। तेलंगाना कोई बाहर से तो आया नहीं, आंध्र प्रदेश से ही तेलंगाना को बनाया गया। उसी तरह से उसके पहले हमारे यहाँ पर तीन स्टेट बने थे, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड। ये तीनों भी कहीं बाहर से तो आए नहीं, बिहार, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश से ही ये बने थे। तो कहने का मतलब, और इसी तरह से अगर हम स्टार्टिंग से देखें, आजादी के बाद से लगाकर अभी तक हम देखें तो हमारे यहाँ पर राज्यों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है, राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन हुआ है, उनके नाम में परिवर्तन हुआ है। तो ये सब किसके द्वारा किया गया है? संसद के द्वारा किया गया है। तो ये संसद का दायित्व है, संसद का कार्य और उसकी शक्तियां हैं कि वो राज्य के नाम, उसकी क्षेत्र, उनकी सीमाओं में परिवर्तन कर सकता है।
इसी तरह से हम ये भी बता सकते हैं कि संसद को ये अधिकार है कि वो उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के गठन के संबंध में नियम का निर्माण कर सकता है। अब आप लोगों को पता है कि आ, सुप्रीम कोर्ट के अंदर आ, जो न्यायाधीशों की संख्या है, उनके कार्य क्षेत्र हैं, उनके वेतन भत्ते हैं, ये सब बढ़ाने का या घटाने का, उससे रिलेटेड कानून बनाने का दायित्व किसके पास है? संसद के पास है। इसी तरह से इनका ज्यूरिसडिक्शन क्या होगा, ये किन क्षेत्रों में काम करेंगे, सुप्रीम कोर्ट का ज्यूरिसडिक्शन क्या होगा, हाई कोर्ट का ज्यूरिसडिक्शन क्या होगा, उनके ऊपर लिमिटेशंस क्या रहेंगी, ये ये न्यायिक क्षेत्र को नियंत्रित करने का काम भी भारत में संसद के द्वारा किया जाता है। तो ये कुछ चार मुख्य न्यायिक क्षेत्र की शक्तियां हैं जिसका प्रयोग भारत में संसद के द्वारा किया जाता है। तो ये जो सात बिंदु अभी हम लोगों ने डिस्कस किए, कलेक्टिव रूप से हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये काम केवल Loksabha करती है या केवल Rajyasabha करती है। ये ये जितने भी फंक्शंस अभी हमने देखे, ये कलेक्टिव रूप से इंडियन Parliament के द्वारा किए जाते हैं। ये बात और है कि इन फंक्शंस को करने के लिए, जैसे कि मैंने इस क्लास के स्टार्ट में कहा था, हमारे यहाँ दो हाउसेज हैं, Loksabha और Rajyasabha. तो Loksabha को थोड़े ज्यादा पावर Constitution के द्वारा दी गई है, जिसको कि हम अगली क्लास में डिस्कस करेंगे कि किस तरह से Loksabha Rajyasabha की तुलना में ज्यादा डोमिनेट है या ज्यादा पावरफुल है। अभी हम जो निष्कर्ष के रूप में बात कर सकते हैं वो यही कि ये सारी शक्तियां जो है वो संसद की शक्तियां या संसद के कार्य हैं।